नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका विन्ध्या टाइम्स में। मैं हूं आपके साथ स्वाति। दहेज प्रथा एक ऐसी कुप्रथा है जिसकी भेंट ना जाने कितनी मासूम जिंदगियां चढ़ती हैं। बीते दिनों ऐसा ही एक मामला सामने आया था जहां करवा चौथ के दिन एक नवविवाहिता ने मौत को गले लगा लिया। नवविवाहिता को ससुराल पक्ष के द्वारा प्रताड़ित किया जा रहा था, जिसके चलते नवविवाहिता ने आत्मघाती कदम उठा लिया। वहीं नवविवाहिता की मौत के बाद मायके पक्ष ने ससुराल पक्ष पर आरोप लगाए, जमकर हंगामा किया और कड़ी कार्यवाही की मांग की। तो आइए जानते हैं कि पूरा मामला क्या था। रीवा जिले के इटौरा निवासी आरती तिवारी की शादी एक साल पहले रोहित द्विवेदी से हुई थी। शादी के कुछ समय बाद से ही नवविवाहिता को पति, ससुर, ननद के द्वारा प्रताड़ित किया जाने लगा। ससुराल पक्ष के द्वारा कार और एसी की मांग की जा रही थी, जिसे देने में नवविवाहिता के घर वाले असमर्थ थे। इसी के चलते मृतिका आरती को आए दिन प्रताड़ित किया जाता था। आपको बता दें, नवविवाहिता का विवाह 25 नवंबर 2022 को रोहित के साथ हुआ था। इस दौरान ससुराल वालों को करीब 4 लाख रुपए नगद समेत 10 लाख रुपए का सामान दिया गया था, लेकिन इसके बाद भी ससुराल पक्ष दहेज की मांग कर रहे थे। नवविवाहिता के साथ मारपीट और उसे तरह-तरह की प्रताड़ना भी दी जाती थी। वहीं रक्षाबंधन के दिन भी नवविवाहिता के साथ मारपीट कर उसको घर से निकाल दिया गया था। इसके बाद वह मायके चली गई। वहीं जन्माष्टमी के दिन मृतिका का पति उसे वापस ससुराल लेकर आया। करवा चौथ के दिन सुबह आरती की बात उसकी बहन से हुई और इसके बाद उसने फोन काट दिया। कई बार फोन लगाने के बाद भी जब फोन रिसीव नहीं हुआ तो परिजनों को अनहोनी की आशंका हुई, जिसके बाद मृतिका के पति से संपर्क किया गया तो पति ने फांसी लगाने की सूचना दी। इधर घटना की जानकारी मिलते ही विश्वविद्यालय पुलिस के अलावा नायब तहसीलदार यतीश शुक्ला मौके पर पहुंचे और मामले की जांच कर शव को पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया। वहीं पूरे मामले की जांच सीएसपी शिवाली चतुर्वेदी के द्वारा की गई और पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद पुलिस ने 5 लोगों को आरोपी बनाया, जिसमें सास, ससुर, पति, ननद और मौसी शामिल हैं। पुलिस ने 4 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि पांचवीं की तलाश की जा रही है। आइए सुनते हैं पूरे मामले को लेकर सीएसपी शिवाली चतुर्वेदी को उन्होंने क्या कुछ कहा है।
क्या मामला है और कितने आरोपी क्या बनाए गए हैं?
एक नवंबर को इटौरा में एक नवविवाहिता आरती तिवारी द्वारा आत्महत्या की गई है। आत्महत्या है या कुछ और है, इसकी जांच की जाएगी। और उसमें संदिग्ध परिस्थितियों में वो पाई गई थी और मर्ग जांच के दौरान इसमें जब चीज़ें सामने आई तो इसमें दहेज प्रताड़ना के संबंध में चीज़ें पाई गई और मायके पक्ष ने बताया कि ससुराल पक्ष के द्वारा राशि रुपए एक लाख और चार पहिया वाहन की मांग की जा रही थी जिसके कारण ससुराल पक्ष वालों पर कायमी की गई है।
घटना कब की थी मैडम?
घटना एक नवंबर की थी, उस दिन करवा चौथ भी था।
मैडम आप वहाँ देखे भी स्पॉट में दो फंदे लगाए गए थे तो क्या सस्पेक्टेड लग रहा है या फिर कुछ आपने लगता ही है?
ये अभी जांच का विषय है, ये विवेचना का पार्ट है जिसमें विवेचना की जाएगी। आगे जैसी भी परिस्थितियां रहेंगी उसके अनुसार कार्रवाई की जाएगी।
इसमें कुछ आरोपी गिरफ्तार किए गए हैं। कितने लोग?
इसमें पांच आरोपी बनाए गए हैं, मृतिका के पति को, सास को, ससुर को और ननद ननद को, और साथ ही एक मौसी थी, उनको आरोपी बनाया गया है और अभी वर्तमान में चार आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है।
परिजनों का आरोप है कि किसी तरीके से प्रताड़ित किया जाता था।
जी हाँ, प्रताड़ना का आरोप है, इसी के आधार पर ही इसमें कार्रवाई की गई है और आरोपियों की गिरफ्तारी की गई है।